जो हमारा वन ईयर का प्रोग्राम था उसमें जो डेली टास्क मिल रहा था उसमें हमारी सिक्स सेवन्थ एट्थ की जो NCERT है वो कवर हो चुकी हैं और मैम ने है जो सिनॉप्सिस बनाए हैं, अपने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं, तो उन्हीं का आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ कि उन्होंने कैसे बनाए हैं, क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। और अगर आप लोगों ने भी कुछ ऐसा किया तो आप लोग सबमिट करिए, मैं उसका भी रिव्यू करूँगा, जिससे आप अपने आप में इंप्रूवमेंट करा सकते हैं। साथ में मुझे भी पता चलेगा कि आप लोग क्या कर रहे हैं, मैं आपको ट्रैक कर पाऊँगा और अच्छे से गाइड कर पाऊँगा। ओके, चलिए हम लोग अपने इस नोट्स के इधर चलते हैं जो मैम ने बनाया है। मैं उनका भी नाम नहीं बता सकता हूँ क्योंकि मैंने उनकी परमिशन नहीं ली है, इसीलिए, क्योंकि बिना परमिशन के मैं नाम नहीं बता सकता। चलिए हम लोग चलते हैं। जो मैम ने इसमें काम किया है तो मैं उसके लिए टेन रेटिंग में से टेन रेटिंग ही मैम आपको देना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने फ़र्स्ट टाइम में नहीं बताया था कि कैसे सिनॉप्सिस बनाना है, क्या क्या करना है। मैंने एक दिन के बाद वीडियो डाली थी और उसी में मैंने सिनॉप्सिस भी दिखाए थे। और मैम के पास ऐसा कोई भी, मैम का कुछ भी ऐसा नहीं था कि उन्होंने फ़र्स्ट टाइम अपने आप सब कुछ अफोर्ड लगा के अपने आप पढ़ के सब कुछ किया है। तो इसीलिए मैं टेन में से टेन देना चाहता हूँ। और मैम आप ऐसे ही करते रहिए, आपका सिलेक्शन जल्द से जल्द हो जाएगा। मैं आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि इतना करने से आपका सिलेक्शन नहीं होगा, लेकिन आप इतना ही अगर आप डेढ़ साल दो साल तक करते रहे तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा मैम। चलिए अब हम लोग चलते हैं कि मैम ने अब यहाँ पर क्या क्या किया है। तो अगर मैं यहाँ पर जो बताने जा रहा हूँ ये कोई गलती नहीं है। अब आप इसमें कैसे इंप्रूवमेंट कर सकती हैं और जो भी मैं आज बता रहा हूँ तो आपको दोबारा से इसका नोट्स नहीं बनाना है, बल्कि जो नेक्स्ट आप जो भी बुक आएंगी उनके नोट्स में आप इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। ओके, तो ये हैं, ये ऐसे ही रहने। तो जो नेक्स्ट बुक आप जब भी पढ़ेंगे और उसका नोट्स बनाएंगे तो आपको उसमें ये बातें इंक्लूड कर लेनी है। ओके, तो मैम आपको चार बातें हैं जो आपको विशेष ध्यान रखनी है और वैसे आपका सब कुछ ठीक है। तो नंबर एक आपको ध्यान रखना है, नंबर एक आपको ध्यान रखना है कि लाइनिंग वाली कॉपी को कभी भी यूज़ नहीं करना है। ओके, जो लाइनिंग वाली कॉपी है इनका यूज़ नहीं करना है, क्योंकि जब आप मेंस देंगे तो आपको ज़रूरत पड़ेगी विदाउट लाइनिंग वाली पर और आपकी स्पीड कम हो जाएगी। ओके, तो आपको जो लाइनिंग वाली पर नोट्स बिल्कुल नहीं बनाने, आपको प्रैक्टिस अभी से करना है। और नंबर दो आपको क्या करना है कि जो आप जो नोट्स बना रहे हैं ये डायरी पर मत बनाइए, आपको ए फोर साइज़ पेज लेने पड़ेंगे। Okay, A four size page क्या होता है वो मैं बता देता हूँ। जब आप जेरॉक्स कराने जाते होंगे या फ़ोटो कॉपी आप कराने जाते होंगे तो आपको जो पेज पर जो फ़ोटो कॉपी करके देते हैं उसे ए फोर साइज़ पेज बोलते हैं। वो आप मार्केट से आइए और एक गड्डी ले लीजिए जा करके, तो उस पर आप नोट्स बनाइए, या फिर आप एक स्पायरल बुक ले सकते हैं जो बिना लाइनिंग वाली हो। ओके, स्पायरल नोटबुक आप ले सकते हैं, इस पर बना सकते हैं। और जो तीसरी बात है वो विशेष बात आपको ध्यान रखनी है, जब भी नोट्स बनाइए तो उसमें मार्जिन ज़रूर छोड़िए। जैसे ये पेज है तो इसके दोनों तरफ आपको मार्जिन छोड़ के चलना है। ओके, आप इस तरह से मार्जिन दे सकते हैं, या फिर जैसे ये पेज है, ओके, तो आप नीचे मार्जिन छोड़ सकते हैं, ऊपर मार्जिन छोड़ सकते हैं, कहीं पर भी आप मार्जिन छोड़ सकते हैं, जिससे अगर कोई अपडेट आता है तो आप उसमें अपडेट कर सकें। और हो सके जितना तो ये पेज होता है इसे हॉरिजेंटल करके ही इस पर बनाए। ओके, इस तरह से उसको लिटाल के फिर उस पर नोट्स बनाए। ओके, जिससे क्या होगा सारी चीज़ें एक साथ आपको दिखेंगी। और ये क्यों अगर ऐसा करना चाहिए ये भी मैं आपको अभी रीज़न बताऊंगा, जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ऐसा क्यों करना चाहिए। और जो चौथी बात है दोस्तों वो आपको ध्यान रखनी है कि आपको हूबहू जो सेंटेंस हैं वो कभी नहीं लिखने हैं। ओके, जैसे इतने इतने लंबे सेंटेंस नहीं लिखने हैं। ओके, आपको कम से कम कंटेंट लिखना है। वो क्यों लिखना है, अब जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। जैसे कि मैम ने इतना सारा एक लिखा है। ओके, अब देखिए इसको आप कैसे छोटा कर सकते हैं। और मैम ने फर्स्ट टाइम लिखा है, लेकिन आप जैसे जैसे आगे जा रहे हैं मैंने देखा है कि कई जगह पर उन्होंने डायग्राम का यूज़ किया है और सिनॉप्सिस बनाई है। ओके, तो उन्होंने स्टार्टिंग में आप लोग ऐसी गलती ना करिए। अब देखिए मैं यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल के लिए मैंने थोड़ा सा क्रॉप करके दिखाया है, जो एक नोट्स है मेरा मैंने उसी का दिखाया। ओके, अब
अब जैसे मैम ने यहाँ पर पूर्णिमा और अमावस्या के बारे में इतना सारा लिखा है। अब देखिए इसको आप पढ़ेंगे तो आपको टाइम तो लगना ही लगना है, क्योंकि आपको ऐसे कुछ समझ में नहीं आने वाला कि इसमें क्या लिखा है। आप एक बार इसको पढ़ेंगे तभी समझ में आएगा। लेकिन अगर आप सिनॉप्सिस बनाएंगे तो नंबर एक आपकी कम जगह लेगा, नंबर दो आपको इस तरह से देखिए सिनॉप्सिस होगा तो आपको एकदम समझ में आ जाएगा कहाँ पर क्या चीज़ है। और अगर बार बार इस फ्रेम को आप देखेंगे तो ये फ्रेम आपके दिमाग में एकदम फिक्स हो जाएगा। आप कभी कभार ऐसे आंख बंद करेंगे फिर भी आप समझ लेंगे हाँ क्या कहाँ पर क्या है, और अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए ऐसे दो हेडिंगें बन गई, एक पूर्णिमा एक अमावस्या, दो हेडिंग बन गई, लेकिन हमने उस उनको मिला करके एक ही लाइन बना दी पूर्णिमा और अमावस्या को, और सारी चीज़ उसी में इंक्लूड कर दी। तो आप लोग ऐसे बनाइए जैसे इसमें जो भी कंटेंट दिया रखा है सेम इधर होगा। जैसे इसमें जैसे मैंने यहाँ पर लिखा जब पूर्ण चंद्रमा होगा तो उसको पूर्णिमा बोल देंगे, और जब ये पूरे रूप से जब छिप जाएगा तब इसे अमावस्या बोल देंगे, और एक कित, कितने दिनों के बाद ये अवस्था आती है तो ये पंद्रह दिनों के बाद आती है। तो इस तरह से आप फ्लो चार्ट में, डायग्राम में, किसी भी तरह में बना सकते हो। ओके, चलिए अब नीचे चलते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैम ने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा कंटेंट लिखा है, तो ये कोई गलत तरीका नहीं है दोस्तों। अगर कोई ऐसे बनाता है तब भी ठीक है, लेकिन आपको अगर स्मार्ट स्टडी करनी है तो आपको स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करनी होगी और कम समय में आप ज़्यादा आउटपुट दे दे सकें, तो इसलिए आपको ऐसा करना पड़ेगा। तो मैम ने ये किया है, फर्स्ट टाइम किया है, तो उनके लिए बहुत ही कठिन होगा, लेकिन उन्होंने जो काम किया वो बहुत ही अच्छा किया। लेकिन आप कैसे वो इम्प्रूवमेंट करें मैं उसकी बात कर रहा हूँ। ओके, अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट दिया रखा है, नीचे आप देख सकते हैं कि जो ये सारी चीज़ें आप इन्हें सिनॉप्सिस के फॉर्म में भी बना सकते थे। जैसे कि मैंने अपने जो सेवेंथ क्लास की NCERT है उसमें बहुत अच्छे से बताया भी है, जिन लोगों ने नहीं देखी वो जाकर के देख सकते हैं। अब देखिए <clears throat> यहाँ पर बात आती है कि आप देख सकते हैं कि जैसे कि मैम ने बताया कि यहाँ पर उष्ण कटिबंधीय है, शीत कटिबंधीय है, ये सारे कटिबंध के बारे में बताया हैं और यहाँ पर ये लिखा हुआ भी है। अब देखिए इसमें अगर आप डायग्राम भी ठीक से बना लेते तो आपका ये सब कुछ यहाँ पर ही क्लियर हो जाता है। जैसे मैं उष्णकटिबंधीय का बताता हूँ। अब उष्णकटिबंधीय है, अब इसमें बताया गया कि कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच के सभी अक्षांशों पर सूर्य एक बार दोपहर में सिर के ठीक ऊपर आता है। ओके, इस क्षेत्र में सबसे अधिक गर्मी होती है, इसीलिए उसे उष्णकटिबंध कहते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पर जो ये लाइन है तो आप इस मैप को भी देख करके बता सकते हैं। अगर आप मैप इसे अच्छे से बना लीजिए तो इन चीज़ों को नहीं लिखेंगे तब भी कोई बात नहीं। जैसे आपने एक बार देख लिए एक कर्क रेखा है, ओके, ये मकर रेखा है। अब देखिए जितना इसमें नहीं दिया रखा होगा उससे भी ज़्यादा आप बता देंगे, और कितने तरह से बता सकते हैं वो मैं आप यहाँ पर आपको सिखाता हूँ। जैसे आपको ये पता चल गई ये कर्क रेखा है, ये एक मकर रेखा है। ओके, तो ये कर्क और मकर रेखा के बीच में जो क्षेत्र है इसके लिए उष्णकटिबंधीय या ट्रॉपिकल जोन बोलते हैं। ओके, अब आप इसे दूसरी तरह से भी लिख सकते हैं कि जीरो डिग्री के साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण के जो क्षेत्र है उसको उष्णकटिबंधीय बोलते हैं। या फिर आप और भी तरह से इसको बता सकते हैं कि जो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ साउथ के क्षेत्र को उष्णकटिबंधीय कहते हैं। यानी कि आप किसी भी तरह से बता सकते हैं। आप देखिए यहाँ से ही ऑब्जर्व करेंगे तो आप सबका आंसर दे पाएंगे। जैसे कि कितने कटिबंध पाए जाते हैं, कितनी रेखाएं पाई जाती हैं, कितने अक्षांश पाए जाते हैं, जो मेन मेन है वो सारे आप यहाँ से ही बता सकते हैं। तो आप जो डायग्राम है उसे अच्छे से बनाइए, ना कि इतना जो कंटेंट है इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब आप कहेंगे अगर हम भूल गए तो दोबारा क्या करेंगे, तो क्या करना है, आप लोग अपना जो सिनॉप्सिस है वो सामने रखिए और जो भी NCERT है वो एक बार सामने रखिए। जब आप इसको देखेंगे और इस पर थोड़ा जोर लगाएंगे, सोचेंगे, सोचने की कोशिश करेंगे तो आपको जल्दी चीज़ें याद होंगी। ओके, और अगर आप भूल जाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप जो भी आपके सामने जो भी बुक है उसको खोल के देखिए और एक बार देख लीजिए और दोबारा आपको पता चलेगा कि हाँ यार मैं यहाँ पर थोड़ा हिल गया था, यानी कि ये वाला टॉपिक है मेरा थोड़ा सा वीक है, अभी इसको एक बार और रिवाइज़ कर लेता हूँ, तो इससे एक और फ़ायदा हो जाएगा। अब देखिए एक चीज़ मैं और आपको समझाना चाहता हूँ, <clears throat> जैसे कि इसमें बहुत ज़्यादा कंटेंट है तो आप कंटेंट को कम लिखिए और जो की पॉइंट है, मैंने सेवेंथ क्लास की NCERT में सिखाया था कि की पॉइंट कैसे निकालने हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं महाद्वीपों के बारे में। ओके, अब मैंने बताया था ना कि मार्जिन ज़रूर छोड़ना है। अब आपको अब एक महाद्वीप नया है जी लैंडिया जो ऐड हो गया, अब वो कहाँ पर ऐड करेंगे। अब देखिए इसमें दो चीज़ें मैं यहाँ पर कवर करता हूँ। नंबर एक, अगर आपका ए फोर साइज होता तो आप इस तरह से उसको हॉरिजेंटल करते और इतनी लाइन में आपके सारे महाद्वीप आ जाते हैं। ओके, इतनी जगह में आपके सारे महाद्वीप आ जाते हैं। अब देखिए क्या हुआ, आप एक महाद्वीप पढ़ रहे हैं तो आपको फिर अगला महाद्वीप पढ़ने के लिए, मैंने तो ये दोनों पेज में खींच के ऐसे दिखा रहा हूँ ना, लेकिन ये एक पेज है, आप इसको बार बार पलट के देखेंगे। देखिए आप यहाँ पर आते आते यहाँ पर आते आते लगभग में आठ पेज में केवल सागर और महासागर कंप्लीट हुए हैं। तो क्या होगा, आप उतनी अच्छी कनेक्टिविटी नहीं बना पाएंगे जितना अगर आप एक पेज पे महासागर महासागर एक साथ लिखते हैं और एक साथ उनका सीक्वेंस लिखते तो आप ज़्यादा कंपेयर करके कम से कम चीज़ों में आप ज़्यादा आउटपुट दे पाते हैं। ओके, और जैसे इसमें एशिया है, अफ्रीका है, यूरोप है, इन चीज़ों को लिखने के अलावा आप लोग मैप में लोकेट करिए। ओके, जैसे ये मैप है इसमें आप लोकेट करिए कि कहाँ पर क्या है और थोड़ा सा लिख लीजिए, जैसे उत्तरी अमेरिका है, ये दक्षिणी अमेरिका है, इसमें क्या है, इसमें क्या है, तो आप मैप में लिखिए, क्योंकि ये सारी जो लाइनें हैं ये तो आपके बुक में है। अगर आपके बुक में ये सेम कंटेंट इस तरह से लिखा हुआ है तो आपको दोबारा लिखने का क्या मतलब है? आपको ये तो फिर वेस्टेज ऑफ टाइम हुआ। इसकी जगह पर आप कैसे इसको और सरल बना सकते हैं, आपको कैसे ज़्यादा समझ में आ सकता है, आप कैसे कम टाइम में आप इसको रिवीजन कर सकते हैं, तो आपको उस तरह से लिखना है। आपको इसको सिनॉप्सिस बनाना है, इसको डायग्राम बनाना है, इसको मैप में लोकेट करना है। तो जो जिसमें फिक्स होता है आप उस तरह से उसको बनाइए। अब देखिए आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा। और वैसे मैम ने देखिए सारे बनाए हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है, तो मैं काफ़ी खुश हूँ उनसे। और ये देखिए उनके लिए इसीलिए मैंने टेन में से टेन दिए थे, क्योंकि उन्होंने सच में काफ़ी अच्छा काम किया है और उन्होंने कुछ भी गलत नहीं लिखा है। और दोस्तों एक बात और है, मैं इसमें ये चेक करके नहीं बताता हूँ कि जैसे कि कहीं पर 140 की जगह आपने एक सौ उनतालीस लिख दिया या फिर तैंतालीस लिख दिया या चवालीस लिख दिया, यानी कि मैं फैक्चुअल जो चीज़ें हैं वो आपकी चेक नहीं करता, बल्कि आपका कॉन्सेप्ट देखता हूँ, क्योंकि आप स्कूल टाइम से आप बाहर आ गए हैं कि अब जो भी जो फैक्चुअल चीज़ें हैं वो कोई बात नहीं, आपने का की जगह की लिख दिया है, की की जगह का लिख दिया, कोई मतलब नहीं, ओके। उसकी जगह मतलब है कि आप शॉर्ट नोट्स कैसे बना रहे हैं, किस डायरेक्शन में बना रहे हैं, कौन सी चीज़ें, ऐसा तो नहीं है आप बेकार की चीज़ें लिखते जा रहे हैं, ओके। तो इन चीज़ों को आपको खुद इम्प्रूव करना पड़ेगा कि का की जगह की आएगा, की की जगह का आएगा। इसके लिए आप डेली एक पीस लिखेंगे तो आप इससे इम्प्रूव कर सकते हैं। चलिए ये वीडियो मैं यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ। सारी चीज़ें आपको जो चार चीज़ें हैं वो याद रखनी है कि आपको जो, जो भी बनाना है वो लाइनिंग वाले पे नहीं बनाना है, ए फोर साइज़ लेना है और मार्जिन छोड़ के चलना है, साथ में आपको लेंथ ही नहीं लिखना है, ओके। आपको इसको किस फॉर्म में लिखना है, आप मैप में बना सकते हैं, डायग्राम में बना सकते हैं या फिर आप इसे फ्लो चार्ट में बना सकते हैं, जिससे ज़्यादा आउटपुट दे पाएंगे। और मैम ने ऐसा नहीं है कि कहीं पर यूज़ नहीं किया है। देखिए मैम ने सिक्स के बाद जब सेवन्थ क्लास की NCERT बनाई है तो उसमें देखिए फ्लो चार्ट का यूज़ करने लगी हैं, कई जगह डायग्राम भी बनाए हैं, तो उन्होंने अपने आप में खुद इंप्रूवमेंट किया है। बल्कि मैंने उस टाइम नहीं बताया था वो, क्योंकि सारी वीडियो ध्यान से देखती हैं और सारी वीडियो देखने के बाद वो खुद सोचती हैं। तो आप लोग भी ध्यान से वीडियो देखिए, जितनी देखिए, लेकिन आप लोग भी अपना जो भी सिनॉप्सिस है वो बना करके सेंड करिए, जिससे मैं आपको रिव्यू करके बता पाऊँ और ज़्यादा आउटपुट दे पाऊँ, ओके। चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ ही फिनिश करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिए।